देश में omicron के बढ़ते मामलों के बीच भारत के टॉप हेल्थ एक्सपर्ट्स ने कहा है कि नया वेरिएंट कोरोना की Natural Vaccine की तरह काम करता है। इसका कारण मरीजों में माइल्ड या कोई लक्षण ना होना है। omicron से संक्रमित होने पर लोग गंभीर रूप से बीमार नहीं होते और वायरस के खिलाफ शरीर में एंटीबॉडीज बन जाती हैं। एक मीडिया समूह से बातचीत करते हुए जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर और प्रख्यात इम्यूनोलॉजिस्ट डॉक्टर गोवर्धन दास ने बताया कि उन्हें विश्वास है कि omicron कोरोना की Natural Vaccine है। उनके अनुसार समय के साथ साथ वायरस कमजोर हो गया है। आज वैज्ञानिक इसी तरह के वायरस का इस्तेमाल कर वैक्सीन का निर्माण करते हैं। इनमें वायरस के कमजोर रूप को लोगों में इंजेक्ट किया जाता है, जिससे उनके शरीर में एंटीबॉडी बनती है। डॉक्टर दास के अनुसार omicron के ढेर सारे म्यूटेशन इंसान के शरीर के लिए अच्छे हैं। वे मानते हैं कि हम जितना ज़्यादा वायरस से लड़ेंगे, हमारा इम्यून सिस्टम कोरोना के खिलाफ उतना मजबूत होगा। Indian Council of Medical Research के वैज्ञानिक डॉक्टर एन के मेहरा के अनुसार omicron हमारे लिए वरदान साबित हो सकता है। हालांकि इस वेरिएंट से हर देश में एक जैसा संक्रमण होता है या नहीं, ये देखना अभी बाकी है। डॉक्टर मेहरा कहते हैं कि स्थिति चाहे जो भी हो, हमें कोरोना प्रोटोकॉल फॉलो करना जरूरी है। ये इसीलिए क्योंकि यदि मरीजों की संख्या बढ़ती है तो देश का हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर फिर मुसीबत में आ जाएगा। मैक्स हेल्थ केयर के group medical director doctor Sandeep Budhiraja भी omicron के Natural Vaccine की तरह काम करने के तर्क से सहमत हैं। उनका कहना है कि omicron का कमजोर होना उन गरीब देशों के लिए अच्छा है जहां वैक्सीनेशन ना के बराबर हो रहा है। उनके मुताबिक ये वेरिएंट कम लक्षणों के साथ ज्यादा लोगों को संक्रमित करेगा, जिससे आबादी का बड़ा हिस्सा वायरस के खिलाफ इम्यून हो जाएगा। डॉक्टर बुधिराजा का मानना है कि सभी अलग अलग देशों के डेटा को एनालाइज करना जरूरी है। अभी के लिए इतना ही। नमस्कार, आपके साथ मैं सान्या। खबरों के लिए बने रहिए Mradubhashi के साथ।